हेलो दोस्तों तो आज देखेंगे 10 important mcqs जो फार्मसिस्ट एक्जाम में पूछे जा सकते हैं सब्जेक्ट है फार्मकोगनोसी पार्ट 7 फर्स्ट कॉस्चन है इन में से कौन सी ड्रग है जो एंटी रिवमेटिक के ये यूज की जाती है तो इसका सही जाब होगा option A. गूगूल सेकेंड कॉस्चन है वाट इस दा फैमली ओफ कॉल की कम का फैमली क्या है तो इसका सही जाब होगा option A. गूगूल की फैमली क्या है तो इसका सही जाब होगा option A. गूगूल इज उप्टेंड फ्रॉम गूगूल जो है वा प्लांट के किस पार्ट से उप्टेंड किया जाता है option A. seeds, option B. leaps, option C. bark, option D. root तो इसका सही जाब होगा option C. bark गूगूल बार्ट से उप्टेंड किया जाता है बार्ट में सीजन लगा कर और यह जो केमिकल है यह है ओलियो गम रेजिन फिप्ट कॉस्चन है गूगूल का केमिकल कंस्टिट्टुइन्ट क्या है option A. gum, option B. volatile oil, option C. resin, option D. all of these तो इसका सही जाब होगा option D. all of these जैसे कि question number 4 में गूगूल को अप्टेंड किया गया था बार्ट से जो की है ओलियो गम रेजिन तो ओलियो मतलब volatile oil, gum and resin इसमें तीनों केमिकल कंस्टिटुइन्ट पाया जाते है गम पाया जाता 60%, resin 30%, volatile oil 0.5-0.15%, moisture 5% and organic matter 4-5% शिक्स्त कोस्टन है इंडियान कोल की कम कंटेंज कोल की सिन वी चीजेन option A. alkaloid, option B. volatile oil, option C. resin, option D. tannins जो इंडियान कोल की कम है उसमें केमिकल होता कोल की सिन तो वो जो केमिकल है वो किस केटेगरी का है तो इसका सही ज़ाब होगा option A. alkaloid कोल की सिन जो है वो alkaloid है next question है question 7 चॉल मुगर ओओल, is used as चॉल मुगर ओओल को किस लिए यूज किया जाता है option A. anti-liprotics, option B. as anti-cancer, option C. anti-hypertensive, option D. antiseptics तो चॉल मुगर ओओल को इस्तिमाल किया जाता है option A. anti-liprotics के लिए तो देखते हैं लेप्रोजी क्या होता है लेप्रोजी इनफेक्सिस डिसीज होता है जो माइको बैक्टेरियम लेप्रेक आउच करती है जो की एक बैक्टेरिया है या फेक्ट करता है skin and nerves को जिसमें skin जो है वो ठीक हो जाती है और sensation decrease हो जाता है next question है hydnocarpus oil is also cold hydnocarpus oil को और क्या बोला जाता है option A, castor oil, option B, olive oil option C, chalmugre oil, option D, peppermint oil तो इसका सही जवाब होगा option C, chalmugre oil को hydnocarpus oil भी बोला जाता है और एक नाम है gynocardia oil तो ये दो नेम है chalmugre oil के next question है question 9, chalmugre oil is option A, fixed oil, option B, volatile oil, option C, both A and B, option D, none of these तो इसका सही जवाब होगा option A, fixed oil, chalmugre oil ये fixed oil की category में आता है last question है, question 10, flock or TSE is the family of which of the flowing किस ड्रग की family है flock or TSE option A, बेला डोना, option B, chalmugre oil, option C, echo night, option D, google तो google की family उपर discuss कर चुके है echo night का होता है, एक नाम था है तो option B, chalmugre oil इसका सही जवाब है तो दोस्तों अगर आपको PDF डाउनलोड करना है तो आप टेलीग्राम पर जाकर करके डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम का लिंक आपको description में मिल जाएगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को like करें चैनल को subscribe करें और ज्यादा से ज्यादा share करें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्स फॉर वाचिंग करें तो मिलते हैं